क्वेश्चन नंबर वन है, वर्तमान हरियाणा राज्य में कितने लाख टन दूध उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 116.19 लाख टन दूध का उत्पादन किया जाता है वर्तमान में हरियाणा में। अब जान लेते हैं, हाल ही में दोस्तों हरियाणा सरकार के द्वारा अपने नौ साल पूरे होने पर यह आंकड़ा जारी किया गया था। वर्तमान हरियाणा राज्य में 116.19 लाख टन दूध का उत्पादन किया जाता है। और इसी के साथ बताया गया कि हरियाणा में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध उपलब्धता एक हज़ार इक्यासी ग्राम है, ये भी आपको नोट कर लेना है। अब इनसे मिलते जुलते कुछ अन्य पॉइंट जान लेते हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने महिला व किशोरी सम्मान योजना और मुख्यमंत्री दूध उपहार योजना को 5 अगस्त 2020 को शुरू किया था। और हिसार के लुवास यूनिवर्सिटी में हरियाणा की पहली एफ एस I से अप्रूव्ड दूध टेस्टिंग लेबोरेटरी भी बनाई जा रही वर्तमान में। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार द्वारा कितने किलोमीटर के रेडियस में ढाणी में बिजली कनेक्शन निःशुल्क दिया जाएगा? तो दिया जाएगा दोस्तों जो गांव से लगभग तीन किलोमीटर के आसपास है। अब जान लेते हैं, गांव की फिरनी से तीन किलोमीटर के रेडियस में ढाणी में बिजली के कनेक्शन निःशुल्क दिए जाएंगे, आपको नोट कर लेना है। अब जिक्र हुआ था बिजली का। हरियाणा विद्युत बोर्ड की स्थापना हुई थी तीन मई उन्नीस सौ सड़सठ को चंडीगढ़ में और उनतीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तर को हरियाणा के सभी गांव में बिजली पहुंचा दी गई थी और ऐसा करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बना था। तब मुख्यमंत्री थे बंसीलाल। और हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग का गठन हुआ था सत्रह अगस्त उन्नीस सौ अठानवे को। और हरियाणा राज्य में उन्नीस सौ निन्यानवे में दोस्तों उत्तर हरियाणा और दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम की स्थापना की गई थी। और महारा गांव जगमगांव योजना की शुरुआत एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को हुई थी। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार द्वारा दुर्घटना या अन्य कारणों से गरीब परिवारों के किसी सदस्य की मौत पर कितने लाख रुपए तक की राशि दी जाएगी या मदद दी जाएगी? तो ये मदद दी जाएगी ऑप्शन ए पाँच लाख रुपए तक। हरियाणा सरकार द्वारा दुर्घटना या अन्य कारणों से गरीब परिवारों के किसी सदस्य की मौत या फिर कोई घायल हो जाता है तो प्रदेश सरकार पाँच लाख रुपए तक की मदद देगी। अंत्योदय परिवारों को सामाजिक और वित्तीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए दोस्तों दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना या फिर दयालु योजना के तहत यह राशि दी जाएगी। अब जिक्र हुआ था दयालु योजना का, तो इसके बारे में जान लेते हैं। शुरुआत हुई थी सोलह मार्च दो हज़ार तेईस को, मुख्यमंत्री ने इसका शुभारंभ किया था। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में IT युक्त ग्राम सचिवालय योजना के तहत कितने सचिवालयों की स्थापना की गई है अब तक? तो दोस्तों स्थापना की गई है ऑप्शन ए अठारह सौ छप्पन ग्राम सचिवालयों की।
आरटी युक्त ग्राम सचिवालय योजना के तहत अठारह सौ छप्पन ग्राम सचिवालयों की स्थापना की गई है। अब जिक्र हुआ था सचिवालय का। पंचकुला में अंतर्राज्यीय ड्रग सचिवालय की स्थापना की गई है और चरखी दादरी में लघु सचिवालय का निर्माण किया गया है। यह प्रदेश का पहला लघु सचिवालय होगा जिसकी ग्रीन बिल्डिंग होगी। और हरियाणा का प्रथम सचिवालय हैबतपुर जींद में बनाया गया है। नेक्स्ट है, वर्तमान हरियाणा राज्य में कितना महिला पुलिस थाने हैं? तो हाल ही में दोस्तों ये छब्बीस अक्टूबर का आंकड़ा जारी किया गया था। तो कितने महिला पुलिस थाने हैं? तो ऑप्शन सी तैंतीस महिला पुलिस थाने हैं। और महिला पुलिस थाना पहला खुला था उनतीस अगस्त 2015 को पंचकुला में। और प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी थी हरियाणा में? तो मीनाक्षी आनंद चौधरी थी। ये भी आपको नोट कर लेना है। अब दोस्तों जो हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। वर्तमान हरियाणा राज्य में कितने लाख टन दूध उत्पादन होता है? एक सौ सोलह पॉइंट उन्नीस लाख टन। नेक्स्ट है, वर्तमान हरियाणा राज्य में कितने महिला पुलिस थाने हैं? तो तैंतीस है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में आईटी युक्त ग्राम सचिवालय योजना के तहत कितने सचिवालयों की स्थापना की गई है? अठारह सौ छप्पन ग्राम सचिवालयों की। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार दुर्घटना या अन्य कारणों से गरीब परिवारों के सदस्य की मौत पर कितने लाख रुपए की मदद देगी? तो पाँच लाख रुपए तक। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार द्वारा कितने किलोमीटर के रेडियस में ढाणी में बिजली कनेक्शन निःशुल्क दिए जाएंगे? तो तीन किलोमीटर के अंदर है। अब साथ ही साथ पिछले कल वाली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। सैंतीसवें सूरजकुंड हलसली मेला 2024 में कौन सा राज्य सहयोगी राज्य होगा? तो गुजरात होगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के कितने गांव को ओडीएफ प्लस का दर्जा मिल चुका है? चौवन सौ ग्यारह गांव को। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के खिलाड़ियों ने गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में कुल कितने पदक जीते हैं? तिरानवे, एक सौ तिरानवे पदक जीते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा की किस बेटी ने मिस इको टीन एशिया 2023 का खिताब जीता है? तो अक्षिता पंडित ने। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य का कितना प्रतिशत सीसी क्षेत्र है? तो चौरासी प्रतिशत। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के मुनीमपुर गांव में किस देश की तकनीक से प्रदेश का पहला फ्लावर एक्सीलेंसी सेंटर बनाया गया है? तो इजराइल देश की तकनीक या मदद से। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने सेवा आश्रम योजना किसके लिए शुरू की? आपको कमेंट करना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।